Hello friend, welcome to my YouTube channel. बात करेंगे NMDC के बारे में, जो कि 10 फरवरी के दिन NMDC के क्वार्टर थ्री के नतीजे आएंगे और नतीजे काफ़ी अच्छे आ सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स पिछले क्वार्टर के नतीजे भी काफ़ी अच्छे थे, ज़बरदस्त थे, तो इस बार भी नतीजे अच्छे आने की उम्मीद लगाई जा सकती है। तो आपकी नज़र इस डेट के ऊपर होनी चाहिए फ्रेंड्स। और जिन लोगों ने भी NMDC में पोजीशन बना के रखी है, आप पोजीशन बनाना चाहते हैं, उन लोगों को आगे की क्या पॉसिबल मोमेंटम स्टॉक्स में नज़र आ सकते हैं उसके ऊपर हम एनालिसिस करेंगे। और साथ में कुछ बड़ी खबरें निकल के आई है जिसके बारे में मैं इन्फॉर्म करने की कोशिश करूंगा इस वीडियो के माध्यम से। तो फ्रेंड्स वीडियो के साथ बने रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूले। चैनल पर नए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप हमारी प्राइम सर्विस ज्वाइन करना चाहते हैं तो WhatsApp नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप इंक्वायरी कर सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल का भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप चाहे तो टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको स्टॉक रिलेटेड अपडेट्स मिलते रहेंगे फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले रिटर्न्स की बात करूँ फ्रेंड्स, तो वीकली टाइम फ्रेम पे अगर हम देखें तो यहाँ पे हमें जो रिटर्न देखने को मिल रहा है वो माइनस में नज़र आ रहा है, तकरीबन तीन परसेंट के minus return weekly time frame पे देखने को मिल रहा है। मंथली टाइम फ्रेम पे देखें तो यहाँ पे हमें तकरीबन दो परसेंट के आसपास के रिटर्न देखने को मिल रहा है। और अगर हम वन ईयर्स की बात करें तो यहाँ पे तकरीबन सत्ताईस परसेंट के रिटर्न NMDC में नज़र आ रहा है फ्रेंड्स। यानी ये रिटर्न्स काफ़ी अच्छे कह सकते हैं फ्रेंड्स। अगर आप बैंक में भी पैसा रखोगे एक साल के लिए तब भी यहाँ पे इतने बड़े रिटर्न देखने को नहीं मिलते, क्योंकि यहाँ पे साफ लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं friends, stocks has been generating better return to equity than bank FD. और साथ में देखें तो डिविडेंड भी काफ़ी अच्छे हैं NMDC के। और यहाँ पे एंट्री पॉइंट का भी एक अच्छा पॉइंट बताया जा रहा है, NMDC में खरीदारी करने का अच्छा level है फ्रेंड्स, जो कि good time to consider as a stocks is not in overbought zone. यानी फ्रेंड्स स्टॉक्स ओवरबोट जोन में नहीं है, ओवरसोल्ड जोन में है फ्रेंड्स। कहीं ना कहीं अच्छे level पे है, लेकिन अभी भी मैं आपको थोड़ा इंतज़ार करने की सलाह दूंगा खरीदारी करने के लिए। और साथ में बताया जा रहा है कि नो रेड फ्लैग्स, यानी फ्रेंड्स जो प्रमोटर की होल्डिंग्स है वो गिरवी रखी हुई नहीं है। नहीं तो आपने देखा होगा काफ़ी सारी कंपनियाँ होती है जिसकी जो होल्डिंग्स होती है, जो शेयर्स होते हैं वो गिरवी रखे हुए होते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा बिल्कुल कुछ नज़र नहीं आ रहा है। और साथ में यहाँ पे कुछ बड़े एनालिसिस ने यहाँ पे फोरकास्टिंग की है, उसके ऊपर एक नज़र करें फ्रेंड्स तो यहाँ पे जो टारगेट सजेस्ट किए हैं वो काफ़ी शानदार देखने को मिलेंगे। आप देख सकते हैं इक्कीस एनालिसिस ने फोरकास्टिंग की है NMDC के ऊपर, और उसमें से इकहत्तर परसेंट एनालिसिस का कहना है कि NMDC को ख़रीदा जा सकता है फ्रेंड्स। और यहाँ पे जो टारगेट बताए गए हैं वो काफ़ी शानदार है, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं फोरकास्टिंग फॉर जनवरी 2023 तक के यहाँ पे टारगेट बताया है कि तकरीबन हायर साइड 275 तक के टारगेट NMDC में देखने को मिल सकते हैं, यानी करंट मार्केट प्राइस से तकरीबन 102 परसेंट का रिटर्न देखने को मिल सकता है। मीडियम रेंज में बताया गया है कि एक सौ तक जा सकता है। यानी करंट मार्केट के हिसाब से देखें तो 38 परसेंट के रिटर्न देखने को मिल सकते हैं। लोअर साइड देखें तो एक सौ बयालीस रुपये तक के मोमेंटम देखने को मिल सकते थे, यानी तकरीबन पाँच परसेंट का रिटर्न करंट मार्केट प्राइस के हिसाब से। यानी फ्रेंड्स ये फोरकास्टिंग है, ऐसा बताया जा रहा है कि अनुमान लगाया जा रहा है कि यहाँ तक के प्राइस में मोमेंटम देखने को मिल सकते हैं आगे आने वाले दिनों में। यहाँ पे प्राइस को प्रिडिक्शन किया गया है एनालिसिस्ट की ओर से, तो इस तरह के यहाँ पे एनालिसिस की सजेशन हमें देखने को मिल रही है। और अगर मैं फाइनेंशियल ट्रेंड्स की बात करूँ फ्रेंड्स, तो जैसा मैंने आपको बताया था कि रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे हैं NMDC के, और अगर आप ईयर वन ईयर बेसिस पे फाइनेंशियल ट्रेंड देखोगे तो भी आपको यहाँ पे ज़बरदस्त देखने को मिलेगा। रेवेन्यू में आप देख सकते हैं हमें कंटिन्यूसली बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। और प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट में भी हमें बढ़ोतरी नज़र आ रही है। पिछले क्वार्टर के मुकाबले आप देख सकते हैं पिछले दो क्वार्टर में हमें ज़बरदस्त जंप देखने को मिल रहा है प्रॉफिट में, और इस बार भी क्वार्टर थ्री के नतीजों में हो सकता है आपको प्रॉफिट में और अच्छे जंप नज़र आ सकते हैं। मैं संभावना की बात कर रहा हूँ फ्रेंड्स। और साथ में देखें फ्रेंड्स तो किस तरह की शेयर होल्डिंग पैटर्न है उसके ऊपर एक नज़र करें तो जैसा कि आप देख सकते हैं प्रमोटर्स की होल्डिंग में हमें किसी भी तरह की कोई चेंजेस देखने को नहीं मिल रहे। लास्ट तीन क्वार्टर्स की बात करें तो किसी भी तरह के कोई चेंजेस नहीं है, जो कि अगर हम तीन क्वार्टर्स के बाद देखें तो 68 परसेंट के आसपास की होल्डिंग थी, उसमें से हमें 60 परसेंट यानी तकरीबन 8 परसेंट की होल्डिंग कम होते हुए नजर आई थी। जो कि आपको पता होगा कि एक NMDC में OFS आया था 165 है ऑफर फॉर सेल, उसमें प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग कम की थी, ऑफर फॉर सेल में होल्डिंग कम की थी, जिसके चलते यहाँ पे हमें होल्डिंग कम देखने को मिल रही है। बाकी पिछले तीन क्वार्टर में किसी भी तरह के कोई चेंजेस होल्डिंग में नज़र नहीं आ रहे। म्यूचुअल फंड्स वालों की बात करें तो उसकी होल्डिंग यहाँ पे हमें बढ़ती हुई नज़र आ रही है। आप देख सकते हैं पिछले तीन क्वार्टर में आप देखोगे तो यहाँ पे आपको म्यूचुअल फंड की होल्डिंग बढ़ती हुई देखने को मिलेंगे फ्रेंड्स। फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की बात करें तो उसकी होल्डिंग यहाँ पे कम हुई है, पिछले तीन क्वार्टर से कंटिन्यूसली यहाँ पे गिरावट की सिचुएशन नज़र आ रही है, कहीं ना कहीं बिकवाली करते हुए फॉरेन इंस्टीट्यूशंस नज़र आ रहे हैं। और अगर हम रिटेल भाइयों की बात करें तो हमारे रिटेलर ने यहाँ पे ख़रीदारी की है, आप देख सकते हैं पिछले दो क्वार्टर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। और दिसंबर मंथ यानी एक क्वार्टर थ्री का भी अपडेट आ चुका है, आप देख सकते हैं दिसंबर का भी क्वार्टर थ्री का अपडेट आया है और उसमें भी काफ़ी सारे रिटेलर ने पोजीशन बनाई है NMDC में। तो ओवरऑल फ्रेंड्स यहाँ पे मेरे कहने की बात यह है कि यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट लेवल है जिसके ऊपर आपकी नज़र होनी चाहिए, और वो कौन से लेवल है वो मैं आपको अभी सजेस्ट करूँगा। तो सबसे पहले यहाँ पे फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ कि जो अच्छे लेवल निकल के आ रहे हैं, सपोर्ट लेवल है, वो है फ्रेंड्स 125 से 130 की जो रेंज है, इस रेंज में NMDC में काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है। और ख़रीदारी करने के लिए आप 120 130 की रेंज में आए तब यहाँ पे पोजीशन बनाना स्टार्ट कर सकते हैं फ्रेंड्स। ये अपना में एक बहुत ही अच्छा और बढ़िया बेस है।
और ऊपर की तरफ निकलता है तो यानी 138 के ऊपर निकलता है तो यहाँ पे मुझे लगता है कि फिर से एक बढ़िया अप मूव आना चाहिए। अगर सस्टेन रहता है 138 के ऊपर तो यहाँ पे कंटिन्यूसली आपको तेज़ी की सिचुएशन देखने को मिल सकती है और डेढ़ सौ रुपये तक के टारगेट आप NMDC में से निकाल सकते हैं फ्रेंड्स। तो आपको इन लेवल को नोट करके रखना है फ्रेंड्स। खरीदारी करने के लिए अभी भी आप वेट एंड वॉच कर सकते हैं। यहाँ पे अगर थोड़ी और गिरावट हो जाए, पाँच रुपये और नीचे आए, तो यहाँ पे आपको 130 में खरीदारी करने का मौका मिल सकता है। अगर आपने लंबी अवधि के लिए होल्ड किया तो डेफिनेटली आपके पैसे दुगने भी हो सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ से। तो आपको अपना एनालिसिस करना है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लेनी है, उसके बाद ही किसी भी तरह की कोई पोजीशन बनानी है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूलें। चैनल पर नए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं ऐसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you again for watching this video.